परदेश सरकार द्वारा मादक द्रव्यों के दुरूप्यों की रोगथाम के संबंद में विशेश अभ्यान के देहां चिला में विभिन स्वरों पर अलग लग गति विद्धियों के जरिये लोगों को जाग रूपता वा जानकारी प्रतान की जारे है। प्रदेश की जैराम सरकार द्वारा हिमाचल को नशा मुक्त बनाने के लिए प्रदेश भर में 15 नवंबर से 15 दिसंबर तक नशा उन्मूलन अभियान चलाया जा रहा है। चरीर को खोकला कर देता है और नशे से बचाओ किस तरह से किया जाता है यह फ्रिच चित्र के माध्यम से दिखाया गया। ठाना निव शिमला प्रभारी लक्षमन कुमार ने बताया कि एक महीने तक चलने वाले इस अभियान के तहत विद्यार्थियों को नशे के दुश्परभावों से अवगत करवाया गया। उन्होंने कहा कि बच्चे देश का भविषय हैं ऐसे में इन्हें नशे की गिरफ्त से बचाना बेहद आविशक है जिसे देखते हुए परदेश सरकार के निर्देशा नुसार और पुलिस प्रशासन की टीम के सहयोग से यह अभियान चलाया जा रहा है। नुदेशा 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 अपने अकाल मिलीतु का ग्रास बने इसलिए हम एक बच्चे को जागरू कर रहे हैं और यह वियान हमारा तब तक जारी रहेगा जब तक हीमाचल पूरी तरह नसमुक्त ना हो जाए इसलिए मेरा स्ताफ से होगी और मैं हमारा पुलिस बिवाग और हर बिवाग के सीम साब कहा वहीं वित्याले की प्रधानाचारिय सीमा नेगी ने भी पुलिस प्रशासन की दीम का अभार जताया बच्चे इसे काफी कुछ समझे लिए वैसे तो वशबर ड्रग्स के बारे में बच्चों को या इस तरह की बुरी आत्तों के बारे में बच्चों को हम जानकारी देते रहते हैं या उनको बार-बार कांसलिंग भी करते रहते हैं उनके पैरेंट्स के साथ भी लगातार कॉ मेंक भी बीडियान है